नमस्कार मैं हूँ सोग बर्मा आप देख रहें टीबी टॉंटी न्यूज सबसे पहले आप सभी को गर्तन दिवस की हार दीक सुब कामना हैं अब रुख करते हैं ख़बरों की तरफ आजमगल पबले के स्कोल कोटवा आजमगल की तरफ से सवी छात्र छात्राओं सिक्चकों वो आईवावकों को गर्तन दिवस की हार दीक सुब कामना हैं on the eve of the 72nd Republic Day of the Great Nation of India I congratulate my dear parents students and my staff on behalf of Azamgyar Public School Fraternity I congratulate everybody we should be proud of our nation that we belong to India is a great nation it has been a great nation and it has had a history of wise and learned people we need to learn from them we need to follow their footsteps and the constitution that we have the most elaborate constitution in the world the need is to follow it to venture on the right path and I request everyone that please stay united don't let anything or anybody divide you we are Indians first and we should be proud of that जैं तस्भीरों में देखें किसानों की ट्रेक्तर परेट में कहां कैसा मचा हुआ कोराम गर्तन दिवस के दिन कीर ट्रैक्टर प्रेट के दर्रान हिंसक प्रतासन की दर्वाश्च दिल्ली के कई कई बार्डर को रात बारा बज़े से आस्थाई रूप से इंटरनेट की सिवाए बंद कर दे गई इस बीच किसान लाल किले के पास लगे वैरिकेडिक को हटाने कोशिज करते दिखे दिल्ली पुलिस ने सर्तों के साथ ट्रेक्टर रेली की जाज़ दी थी लेकिं आज सुबस से दिल्ली के अलग अलग बार्डर पे किसान गुषा है अब डिल्ली की अलग-अलग हिसमें पुलिस के साथ जड़फ जबरन वेरिकेडिंग तोडने की तस्बीर ने सामने आग Boss है आज साथ दिल्ली एटीयस का एक कांश्णिबल बार्डर गाजीपूर बार्डर मुकरबा चौक और नाग लोई से इंटर्जिन से माय बंद कर दी गई है पहला दुखा पुलिस पर हमला दूसरा बसों में तोड तीसरा घोड़ों पर हुर्दन चौथा रूट फालो न करना पांचमा समय से पहले मार्च छटा मीडिया से ब दिल्ली में दुबारा दंगे चल रहे हैं पर्थराओं चल रहे हैं दिल्ली वालों की बसों को जलाया जा रहा हैं मैं यह पूछना चाहता हूं कहां है अर्विंद केजरिवाल जो इन लोगों को लाल आके आ रहे थे दिल्ली में आईए बैठिये कहां योगेंद्र जाने चाहिए ये कोई किसान अंदोलन नहीं है अभी सिख्फ और जस्टिस ने दो हपते पहले कहा था कि लाल किले पे खालिस्तानी जंडा फेराने पे दो मिलियन डॉलर मिलेगा आज ये सब लोग पुलिस वालों को मार के बसों को जला के लाल किले की तरफ बढ़ रहे हैं ये खालिस्तानी और नकसली आतंकवादियों का गड़ बंदन है जो दिल्ली को बार-बार जलाना चाहता है गड़तंत्र दिवस को बदराम करना चाहता है हर एक नेता और पत्रकार जो इनके समर्थन में आया था उन्हें सब को आज देश से माफी मांगनी चाहिए दिल्ली भी लोग ये हिंसा कर रहे हैं, इनके खिलाफ कठोर कारवाई होनी चाहिए और इनके नेता जो नकली नेता योगिंद्रियाद और राकेश टिकेट जैसे लोग बनके बैठे थे, इनको जेल में डाला जाना चाहिए तुरंत